होम मिनिस्टर साहब के घर को तोड़ना चाहिए क्योंकि वहाँ भी अनऑथराइज कंस्ट्रक्शन हुआ। जितने मंत्री हैं हमारे कैबिनेट मिनिस्टर्स और स्टेट मिनिस्टर्स हैं भारत सरकार के, सबके घर में, और मैं पूरी ज़िम्मेदारी के साथ ये बात कह रहा हूँ, अनऑथराइज कंस्ट्रक्शन हुई हुई है। जाइए एनडीएमसी से तोड़वा लीजिए। Schedule caste, schedule tribe, OBC और माइनॉरिटीज़ को वापस मनुस्मृति के टाइम में ले जाना चाहती है, जहाँ पे प्रॉपर्टी रखने का अधिकार, नौकरी करने का अधिकार, बिजनेस करने का अधिकार, वोट देने की तो बात ही कहाँ से आती है, पानी पीने का, सड़क पे चलने का भी अधिकार छीन लेना चाहते हैं। ये उस प्रकार की कार्रवाई है जिसको हमें पीसफुल प्रोटेस्ट के जरिए रोकना पड़ेगा। जितने भी मनुवादी मानसिकता के modi और जितने नीरव modi और ये सब लोग हैं, पैसा देश का चुरा के बाहर भाग रहे हैं। मुगल ऐसे लोग नहीं थे जो उनके वंशज आज भी हैं देश में, कलकत्ता में रिक्शा चला रहे हो, बाहर नहीं भाग गए वो। मनुवादी पैसा चुरा के बाहर भागे हमेशा, आज भी भाग रहे हैं। ये फर्क है दोनों में। मनुवादी आज भी चाइना का साथ दे रहे हैं, कोई भी मुगल चाइना का साथ नहीं देगा कभी। डब्ल्यू एच ओ क्या कह रहा है, सबसे ज़्यादा दुनिया में मौतें हुई हैं तो भारत देश में हुई हैं कोरोना से, लेकिन उसके पीछे, उसको पर्दे के पीछे छुपा रखा है। सबसे ज़्यादा बेरोजगारी और गरीबी हमारे देश में आ चुकी है, लेकिन उसको भी छुपाया जा रहा है। किस किसके पीछे? मुसलमानों की नफरत के पीछे।
स्वागत है आपका National Dastak में। मैं हूं आपके साथ FARHEEN SAIFI। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं MEHMOOD PRACHA साहब। जिस तरह से देश के हालात बने हुए हैं, buldojer चलाया जा रहा है, इंडिया का जो रेशियो है वो इतना नीचे गिर गया है हंगर इंडेक्स में, यहाँ तक कि नेपाल से बांग्लादेश से नीचे चला गया है, बेरोज़गारी बढ़ती जा रही है, रोज़गार नहीं है, अ, हिंसा बढ़ती जा रही है। इन्हीं सब मुद्दों पर हम सर से सवाल पूछेंगे। सर, जिस तरह से देश में, अ, बोला जा रहा है buldojer चले, पहले, अ, उत्तर प्रदेश में चला, फिर मध्य प्रदेश में चला और अब दिल्ली तक buldojer पहुंच गया है। तो क्या लगता है कि लोगों के अंदर खौफ बनाने के लिए एक पूरा माहौल बनाया जा रहा है या फिर वाकई जो अवैध निर्माण है उनको तोड़ने का काम कर रहे हैं?
देखिए, जो भी मनुवादी मानसिकता के लोग कार्य करते हैं वो मनुस्मृति लागू कराने के लिए और हिंदू राष्ट्र बनाने के लिए करते हैं। इसके अलावा उनकी कोई भी कार्रवाई यदि होती है तो वो सिर्फ पैसे चुराने के लिए, भ्रष्टाचार करने के लिए और उनकी जो एक, अ, विकृत मानसिकता होती है कि इंसान को इंसान से कम समझना, उसकी संतुष्टि करने के लिए कार्य करते हैं। इसके अलावा मनुवादी मानसिकता के लोग किसी और उद्देश्य से काम ही नहीं कर सकते। हाँ, झूठ और ड्रामा और ढकोसलेबाजी ज़रूर करते हैं, क्योंकि ये अपने सारे गंदे और घिनौने कारनामे उन्होंने छुपाने होते हैं, इसलिए वो एक उसको एक अच्छा नाम देके राष्ट्रभक्ति और देशभक्ति की बात करते हैं। बल्कि असलियत तो ये है, वो सबसे बड़े गद्दार हैं, देश के दुश्मन हैं, इंसानियत के दुश्मन हैं और जो इंसानियत के अलावा पूरी सृष्टि के दुश्मन हैं, जो मनुवादी मानसिकता के लोग होते हैं। तो इसी परिप्रेक्ष्य में उनकी सारी चीज़ें देखी जानी चाहिए। ये buldojer की कार्रवाई भी जो है वो सिर्फ और सिर्फ schedule caste, schedule tribe, OBC और माइनॉरिटीज़ को डराने के लिए, धमकाने के लिए कि किसी भी प्रकार से वो बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जो संविधान है उसको बचाने के लिए खड़े ना हो और वो मनुस्मृति दोबारा लागू कर सकें बाबा साहब के संविधान को ख़त्म करके। इसी वजह से ये कार्रवाइयाँ हो रही हैं। मुसलमानों के ऊपर जब ये कार्रवाई होती है तो जो ये क्रिमिनल मीडिया है, मनुवादी मानसिकता की मेन स्ट्रीम मीडिया जिसे कहा जाता है, वो उसे हाईलाइट भी करती है, क्योंकि उससे उनको फ़ायदा पहुंचाना होता है, उसको पोलराइज करना होता है इशू को। वरना जैसे जैसे जितने जितने अत्याचार मुस्लिम कम्युनिटी के ऊपर हो रहे हैं, उससे कहीं ज़्यादा शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब के ऊपर हो रहे हैं। अभी buldojer शाहीन बाग में पूरी दुनिया ने देखा, हालांकि एक बहादुर मुस्लिम महिला ने वहाँ पे एक अकेली, आरफा खानम नाम की जो वकील हैं, अकेली ने पूरा buldojer मनुवाद का रोक दिया ना। ये है महिलाओं की ताकत, ये है बाबा साहब के संविधान की ताकत। मगर कर क्या रहे हैं ये लोग? अभी नाहरपुर में बाबा साहब की एक मूर्ति तोड़ के, और वहाँ पे जो एक धार्मिक स्थल भी था जो शेड्यूल कास्ट कम्युनिटी का, उसको तोड़ के डीडीए ने पुलिस के माध्यम से कब्जा करा के लैंड माफिया को दिया वहाँ पे अभी तीन दिन पर। लेकिन ये तो न्यूज़पेपर रिपोर्ट नहीं करेंगे। अभी आज ही मैं उन लोगों की बेल करा के आ रहा हूँ, क्योंकि पुलिस ने ना सिर्फ एक हाई कोर्ट का डीडीए ने हाई कोर्ट को भी गलत बातें बयान करके एक हाई कोर्ट से ऑर्डर लिया, और उसके बाद पुलिस ने सैकड़ों की तादाद में वहाँ पुलिस पहुँच गई और बाबा साहब की मूर्ति तक वहाँ से तोड़ दी गई। ये काम तो है दिल्ली पुलिस का। और आपको ये मैं ये भी बताता चलूँ कि इस प्रकार के ऑर्डर्स जो हाई कोर्ट ने किए हैं, सैकड़ों ऑर्डर्स कभी भी ना डीडीए अमल करती है ना दिल्ली पुलिस अमल करती है, क्योंकि तब उन्हें दूसरी पार्टी जो कि एक्चुअल कब्जा करके बैठी होती है उस पे उससे उन्हें जाहिर बात है कि दूसरे प्रकार का लाभ होता है। लेकिन यहाँ क्योंकि शेड्यूल कास्ट कम्युनिटी की बात थी तो रातों रात वो ऑर्डर इंप्लीमेंट कर दिया। और एससी जो शेड्यूल कास्ट कम्युनिटी उसके आसपास भी रहती है, उनके घरों से दर्जनों लोगों को अरेस्ट करके जेल में डाल दिया। हाई कोर्ट ने ऑर्डर नहीं किया था। तो इस तरह का अत्याचार दिन दिन रात हो रहा है, भारत की राजधानी में भी हो रहा है शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब के, के ऊपर। buldojer चल रहे हैं शेड्यूल कास्ट के घरों के ऊपर पूरे देश में। अभी आप और हम जहाँ यहाँ बैठे हैं, buldojer ना भी तो उनको ये कहा जा रहा है कि अगर तुम किसी के घर पे आ जाओगे, ये तो अभी उत्तर प्रदेश की घटना है, तो कितने पाँच पाँच सौ रुपये फाइन होंगे और पचास शायद जूते मारे जाएंगे। ये मनुवादी मानसिकता के लोग ओपनली ये काम कर रहे हैं। कोई घोड़ी पे चढ़ जाता है अपनी शादी में तो उसको मारपीट करके उतार दिया जाता है। ये शेड्यूल कास्ट कम्युनिटी के साथ रोज़ हो रहा है, इतना मुसलमानों के साथ भी नहीं हो रहा है।
शेड्यूल ट्राइब कम्युनिटी का ले लेते हैं। अडानी, अंबानी और इनके जो दोस्त हैं, मनुवादी दोस्त जो हैं, वो ट्राइबल्स की ज़मीन पे एकड़ों के हिसाब से रोज़ कब्जा कर रहे हैं, गैर कानूनी तौर पे, और उनकी संपदाएँ लूट के चाइना और दूसरे देशों में एक्सपोर्ट कर रहे हैं। ये काम कर रहे हैं अडानी और अंबानी। उन, उनकी तो न्यूज़पेपर में कोई रिपोर्ट नहीं आती। तो पर मुझे खुशी है कि कम से कम मुस्लिम कम्युनिटी की रिपोर्ट आती है और वो जो एस सी एस टी और ओबीसी के ऊपर हमला करने वाले हैं मनुवादी, उसके बीच में एक दीवार बन के आज मुस्लिम कम्युनिटी खड़ी हुई है। तो इस बात पे मुझे मुस्लिम होने पे अपने आप पे गर्व भी होता है।
जी सर, जिस तरह से बोलते हैं कि buldojer चला देंगे, काफ़ी सारे हमने उत्तर प्रदेश में देखे भी कि दलितों के घर पे उनके घर तोड़ दिए गए या फिर मूछ रखने पर मार दिया गया दलित होने की वजह से। लेकिन जब शाहीन बाग में buldojer चलता है, तैमूर नगर की बात करें तो buldojer आता है वहाँ पर सिर्फ छोटी सी दीवार गिरा के चला जाता है। ये किस तरह का अवैध निर्माण है या फिर सिर्फ दिखाने के लिए कि थोड़ा टीआरपी बटोरने के लिए कि buldojer हमने भेज दिया, तोड़ दिया अवैध निर्माण, वापस चला गया। इसी तरह शाहीन बाग में आता है, सेटरिंग लगी हुई थी लोहे के पाइप, बल्कि वो लोगों ने खुद ही नीचे डाल दी कि तुम्हें ज़रूरत नहीं है, हम खुद ही डाल देंगे। तो इस तरह से जो बनाया जा रहा है पूरा माहौल के buldojer हम भेज देंगे, टुटवा देंगे, लेकिन अवैध निर्माण तो कहीं टूटता हुआ नजर नहीं आ रहा।
देखिए, अवैध निर्माण तोड़ना अगर इनकी मंशा होती, और ये दिल्ली सरकार की भी साथ साथ के ही साथ साथ ही मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि जो अर्बन लोकल बॉडीज़ मिनिस्ट्री है वो दिल्ली सरकार के अंडर आती है। जो ये कमिश्नर्स हैं कॉरपोरेशन के, अर्बन लोकल बॉडीज़ मिनिस्ट्री है, उसके अंडर ही आते हैं। अगर दिल्ली सरकार चाहे तो दिल्ली सरकार एक डायरेक्टिव ऑर्डर पास करके भेज सकती है सारे कमिश्नर्स को कि आप इस प्रकार की गतिविधि नहीं करेंगे, जो अनऑथराइज कंस्ट्रक्शंस हैं भी, उसका एक प्रॉपर प्रोसीजर है, नोटिस देंगे और हम उसको या तो रेगुलराइज कर देते हैं सारे अनऑथराइज कंस्ट्रक्शंस को, या हम उसको प्रॉपर प्रोसीजर फॉलो करेंगे, इंडिविजुअली नोटिस आएगा, वो उसका जवाब होगा, सवाल होगा, तब जाके कहीं buldojer आएगा। ये है कानूनी प्रक्रिया। लेकिन इन लोगों ने तो दहशत फैलानी है ना, आतंकवादी हैं ये, ये कोई देश के कानून के हिसाब से थोड़ी कोई कार्य करें, इन्होंने दहशत फैलानी है। दहशत फैलाने के लिए तो buldojer चलाने से ज़्यादा buldojer दिखाना ज़रूरी है। जो प्रधानमंत्री के लेवल के नेता, जो भारतीय जनता पार्टी के buldojer सरकार बोल रहे हैं, जो अब आने वाले प्रधानमंत्री अपने आप को प्रोजेक्ट कर रहे हैं योगी आदित्यनाथ जी, और उनका हक भी है, मैं मानता भी हूँ कि modi जी से तो ज़्यादा ही ताकतवर नेता बन चुके हैं, क्योंकि वो उत्तर प्रदेश के दो बार चीफ मिनिस्टर रहे हैं, modi जी तो गुजरात जैसे छोटे राज्य के रहे थे। तो मगर वो अपने आप को buldojer को बहुत बड़ी तरीके से प्रमोट करते हैं कि buldojer राज बता के वो बड़ा अपने आप को गौरवान्वित महसूस करना चाहते हैं। तो ये इनकी मानसिकता है। जहाँ तक अनऑथराइज कंस्ट्रक्शन की बात है, 2007 तक दिल्ली की सरकार ने सारे एरियल सर्वे करा के सारे अनऑथराइज कंस्ट्रक्शन को रेगुलराइज किया ना, जितने भी ये जो जनता कॉलोनीज थी या रीसेटलमेंट कॉलोनीज थी। तो उसी प्रकार से आज आम आदमी पर सरकार भी कर सकती है, लेकिन ये भी तो इसके अंदर भी तो मनुवादी मानसिकता के लोग हैं, तो वो भी नहीं चाहते। अगर जहाँ अब एनक्रोचमेंट हटाने की बात है तो एनक्रोचमेंट सबसे पहले प्रधानमंत्री जी का निवास जाके देखा जाए, वो कोई कानूनी तौर पे नहीं बना हुआ है, अनऑथराइज कंस्ट्रक्शन वहाँ है, तो पहले तो वहाँ तोड़ना चाहिए। होम मिनिस्टर साहब के घर को तोड़ना चाहिए क्योंकि वहाँ भी अनऑथराइज कंस्ट्रक्शन हुआ है। जितने मंत्री हैं हमारे कैबिनेट मिनिस्टर्स और स्टेट मिनिस्टर्स हैं भारत सरकार के, सबके घर में, और मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ ये बात कह रहा हूँ, अनऑथराइज कंस्ट्रक्शन हुई हुई है, जाइए एनडीएमसी से तोड़वा लीजिए, वो नहीं तोड़े जाएंगे। जितनी बड़ी बड़ी कॉलोनीज हैं, सैनिक फॉर्म्स हैं, दूसरे हैं, वहाँ पे सब जगह अनऑथराइज कंस्ट्रक्शन है। जितने ये ल्यूटियन जोन जिसे कहा जाता है, वहाँ पे जाके देख लीजिए, सब घरों में अनऑथराइज कंस्ट्रक्शन है, वहाँ तो कभी buldojer नहीं। हालांकि वहाँ की ज़मीनें सरकारी जो कब्जे में है, वो तो ये जो जो हमारे S C S T O B C और माइनॉरिटी के जो गरीब लोग हैं, उन्होंने अगर थोड़ा सा ज़्यादा कंस्ट्रक्शन कर भी ली तो वो कोई सरकारी ज़मीन पे कब्जा नहीं हो रहा। ये लोग तो सरकारी ज़मीनों पे कब्जा करके बैठे हुए हैं, तो उनके खिलाफ तो अनऑथराइज कंस्ट्रक्शन का buldojer नहीं जाता है। तो ये आपको बात समझनी चाहिए कि ये मनुवादी मानसिकता की सरकार schedule caste, schedule tribe, OBC और माइनॉरिटीज़ को वापस मनुस्मृति के टाइम में ले जाना चाहती है, जहां पे प्रॉपर्टी रखने का अधिकार, नौकरी करने का अधिकार, बिजनेस करने का अधिकार, वोट देने की तो बात ही कहाँ से आती है, पानी पीने का, सड़क पे चलने का भी अधिकार छीन लेना चाहते हैं। ये उस प्रकार की कार्रवाई है जिसको हमें पीसफुल प्रोटेस्ट के ज़रिए रोकना पड़ेगा, अगर हम भारत के संविधान को बचाना चाहते हैं, अगर हम भारत देश को बचाना चाहते हैं।
अच्छा सर, इसके नतीजे सामने भी आ रहे हैं। एक शिक्षक ने इसलिए स्टूडेंट को पीट दिया क्योंकि उसने उसके घड़ी से पानी पी लिया था। इसी तरह की काफ़ी सारी चीज़ें सरकार में कुछ लोग बोलते भी हैं कि हम संविधान ख़त्म कर देंगे, अब भगवा झंडा होगा कुछ सालों बाद, तो उसके जो नतीजे वो तो अभी दिखाने देखने के लिए हमको मिल रहे हैं। तो फिर क्या ऐसी कमी है कि लोग अभी तक जागरूक नहीं हो पा रहे?
उसकी एक ही कमी है और वो है जब तक मनुवादी मानसिकता की बुनियादी चाल हमारे देश के schedule caste, schedule tribe, OBC और यहाँ तक कि महिलाएं भी जो कि किसी भी वर्ग से आती हो नहीं समझेंगी कि ढोल, गवार, शूद्र, पशु, नारी ये सब ताड़न के अधिकारी। इसको अब आज के दौर में इम्प्लीमेंट करना क्या आप समझते हो आसान काम है? किसी को भी अगर ये बोल दो कि आप शूद्र हो तो आज तो वो वो माहौल नहीं है, हालांकि कर वो यही रहे हैं, तो उसको करना चाहते हैं। उसके लिए इन्हें कोई एक बहुत बड़ा डाइवर्जन चाहिए, और वो डाइवर्जन है मुसलमानों के प्रति नफरत जो ये पैदा कर पाते हैं। अगर S C, S T, O B C और माइनॉरिटीज़ के लोग सिर्फ मुसलमानों की नफरत से उबर जाएं, नफरत के जाल में ना फंसे मनुवादियों की, तो इन लोगों का हाल जो है वो श्रीलंका से भी बुरा होने वाला है। क्योंकि आप आंखें खोल के देख लीजिए, किसी भी आरएसएस और बीजेपी के कार्यकर्ता का सात साल पहले का घर, चाल चलन, रहने का तरीका, कपड़े, सिर्फ modi जी के ही नहीं, किसी भी आरएसएस के कार्यकर्ता के जो किसी भी अच्छी अच्छी पोस्ट पर है, आप अपने पड़ोस में ही देख लीजिए, सबके सब जो हैं कितने पैसे वाले हो गए, कितने हृष्ट पुष्ट हो गए, खा पी के कितने तगड़े हो गए। modi जी की पहले की शक तस्वीर देख लीजिए और आज की तस्वीर देख लीजिए। उसी प्रकार से आरएसएस और बीजेपी के समस्त जो इन्फ्लुएंशियल ताकतवर कार्यकर्ता हैं, कुछ जो उनमें से शरीफ और ईमानदार हैं, होते हैं हर जगह, उनको छोड़ के आप सबकी शक्लें देख लीजिए। तो जनता अंधी थोड़ी है। तो जो श्रीलंका में वहाँ की जो रूलिंग पार्टी है उसके लोगों का हशर हो रहा है आज, लोग उनको घरों से निकाल निकाल के उनके मुंह काले कर रहे हैं, तो वो हाल भारत में हो जाएगा अगर मुसलमानों के प्रति नफरत ना फैलाई जाए। आप ये देखेंगे कि दुनिया में सबसे ज़्यादा, डब्ल्यू एच ओ क्या कह रहा है, सबसे ज़्यादा दुनिया में मौतें हुई हैं तो भारत देश में हुई हैं कोरोना से, लेकिन उसके पीछे, उसको पर्दे के पीछे छुपा रखा है। सबसे ज़्यादा बेरोज़गारी और गरीबी हमारे देश में आ चुकी है, लेकिन उसको भी छुपाया जा रहा है कि इस किसके पीछे, मुसलमानों की नफरत के पीछे। जैसे जो उस वक़्त भी जो तबलीगी जमात वाले थे उसके पीछे अपनी सारी जो जो चोरी और गंदे कारनामे थे कि कोरोना को बिल्कुल भी कंट्रोल नहीं कर पा रही थी सरकार, वो छुपा लिए। अब हम आज के माहौल में अगर ये एक बहुत बड़ा साइन होता है, जहां भी मुसलमानों के खिलाफ कोई बड़ा कार्रवाई ये मनुवादी मानसिकता के आरएसएस और बीजेपी के लोग करते हैं, कोई बहुत बड़ा ड्रामा करते हैं जैसे हिजाब का, तो आपको समझ लेना चाहिए पीछे बहुत कोई बड़ी चोरी या गंदा कार्य ये छुपाना चाहते हैं, इसलिए डाइवर्जन। आज buldojer हो रहा है तो आप लोगों को समझ लेना चाहिए कि पीछे कोई बहुत बड़ा स्कैम चल रहा होगा, बहुत बड़ा कुछ देश के साथ देशद्रोह कर रहे होंगे ये लोग, उसको छुपाने के लिए buldojer की कार्रवाई हो रही है। उससे पहले जो हिजाब की कार्रवाई हुई वो भी इसी वजह से हुई। आज हमारे देश को पाकिस्तान और चाइना मिलके खोखला कर रहे हैं, उसकी तरफ से ध्यान बटाने के लिए चाइनीज़ आर्मी ट्रेड डेफिसिट देखिए चाइना और हमारे बीच में कितना है। अगर सौ रुपये का व्यापार होता है तो अस्सी पैसे का फ़ायदा चाइना का होता है और बीस पैसे का फ़ायदा हमारा होता है। वो और हम देखिए हम किस तरह से पैसे कमा रहे हैं, बीस परसेंट भी वो अपना खनिज पदार्थ एक्सपोर्ट करके, कोई हमारे देश की कोई बनी हुई चीज़ वहाँ एक्सपोर्ट नहीं हो रही।
तो इस प्रकार से, और वो पैसा कहाँ इस्तेमाल हो रहा है? वो चाइना की जो कंपनीज़ हैं, वो जो जो चाइना की जो आर्मी की कंपनीज़ हैं, चा, चाइनीज़ पीएलए जो है, चाइनीज़ पीपल्स लिबरेशन आर्मी जो है, उनकी जो कंपनीज़ हैं, वो लोग भारत का पैसा ही यहाँ से ले जा रहे हैं प्रॉफिट कमा के, और हमारे ही खिलाफ, हमारे ही देश पे आक्रमण करने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। उसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल, अभी एक छोटा सा एग्जाम्पल आया है जो अभी का सबसे बड़ा, ज़ायोमी, एक फ़ोन की मोबाइल कंपनी है ना, उसका अभी ईडी ने नोटिस दिया, हालांकि बहुत कमज़ोर केस बनाया है इस सरकार की ऑब्वियसली इशारे पर, साढ़े पाँच हज़ार करोड़ का तो सिर्फ जो ईडी में जो इन्होंने टैक्स का ही घोटाला करके पैसे चुराए हैं भारत के, ज़ायोमी एक कंपनी है और उनके एक मनुवादी क्या नाम है गुप्ता करके कुछ या क्या है वो, जो भाग खड़े हुए हैं और अभी दुबई में छुपे बैठे हैं, वो वाइस प्रेसिडेंट है, वो मनुवादी हैं। उसको modi की सरकार के टाइम ही जब 2014 में आए थे, ज़ायोमी का अध्यक्ष उसी को बनाया था, तो ऑब्वियसली वो मनुवादी मानसिकता का इन्हीं का आदमी था कोई, जिसको ज़ायोमी जैसी कंपनी का इंडिया इंचार्ज बनाया, और वो अगले चार पाँच सालों में ही देश की सबसे बड़ी फ़ोन बेचने वाली कंपनी हो गई। तो सरकार की मदद से ही हुआ ना ये। और सरकार किस कंपनी की मदद कर रही है, जो कि जिसके ऊपर इस तरह के एलिगेशन लगे हैं, ज़ायोमी जो कंपनी है वो अमेरिका में इस बात के लिए उनके ऊपर बैन लगा था कि वो पीपल्स लिबरेशन आर्मी यानी कि चाइना की जो आर्मी है उसकी एक फ्रंट कंपनी है, उस कंपनी का व्यक्ति साढ़े पाँच हज़ार करोड़ लेके भाग गया है और ईडी जो है उस पर बहुत ही हल्का केस बना रही है। और वो पैसा कहाँ इस्तेमाल कर रही है चाइनीज़ आर्मी? हमारे देश के ऊपर हमला करने के लिए, हमारे देश की ज़मीन कब्जा करने के लिए। तो इतना बड़ा चोरी जो छुपाई जा रही है वो buldojer के पीछे छुपाई जा रही है, ये समझने का विषय है। जहाँ भी कहीं मुसलमानों के प्रति इस तरह की नफरत फैलाई जाती है, समझ लेना चाहिए बहुत बड़ी कोई इन्होंने गंदा कार्य किया है या चोरी किया है जिसको छुपाना चाहते हैं।
अच्छा, इसी तरह से अब बोला गया है कि सीबीएसई में से जो मुगल थे, जिसे लोग बोलते हैं डाकू थे, डकैत थे, उनका सिलेबस हटा दिया गया है। और साथ में बोला गया अयोध्या तो हो गया, अब काशी बाकी है, काशी की मस्जिद की जांच चल रही है, वीडियोग्राफी हो रही है। इसी तरह से कुतुब मीनार के सामने लोग हनुमान चालीसा पढ़ते हैं, बोलते कि वहाँ पर भी हिंदू मंदिर था, या फिर ताजमहल हो गया, उसकी भी जांच होनी है।
इस सभी के दौरान चाइना डेली के बेसिस पे हमारी कितनी ज़मीन हड़प रहा है, ये इस सरकार से पूछा जाना चाहिए। कुतुब मीनार तो देश में है और देश में ही रहेगी। मुगल या जिनको भी ये बोलते हैं, एक तो भारत जो है ना, भारत अशोक का भारत अफगानिस्तान से भी ज़्यादा बड़ा था।
हम्म, अखंड।
तो भारत जो अखंड भारत जिसकी बात करते हैं, ये ये अखंड भारत को खंडित करने वाले लोग हैं।
ये मनुस्मृति लागू कैसे होगी? अगर अखंड भारत बन गया तो मनुस्मृति की धज्जियाँ उड़ जाएँगी।
हम्म।
मनुस्मृति जैसे बाबा साहब ने उन्नीस सौ सत्ताईस को जलाई थी ना, वो दोबारा अपने आप ही भाप बन के उड़ जाएगी अगर अखंड भारत बन गया। तो ये अखंड भारत नहीं, ये खंडित करना चाहते हैं, जो भारत बच भी गया उसको भी तोड़ना चाहते हैं, क्योंकि मनुस्मृति लागू ही तभी होगी।
हम्म।
तो इन लोगों की कथनी और करनी बिल्कुल उल्टी होती है। तो ये ये वजह है। तो जो भी मुग़ल आए थे, अब ये मुग़लों की बात करते हैं, तो मुग़लों के टाइम में देश जो है, हमारा देश दुनिया का सबसे रईस देश था जब तक मुग़ल देश के राजा रहे, और दुनिया का सबसे पावरफुल आर्मी थी हमारे देश जब तक मुग़ल रहे, जब तक के इन मनुवादी और मुग़लों की जो सबसे बड़ी गलती थी वो भी मैं आपको बता दूं, वो गलती ये थी कि वो इन्हीं मनुवादियों के बहकावे में आ गए और उन्होंने छुआ छा छूत जो थी और ये मनुस्मृति को वो एक डिक्टेट से, यानी कि एक फरमान से ख़त्म कर सकते थे, तब किसी की मजाल नहीं थी जो ये कर जाता, क्योंकि मुग़लों ने ये काम नहीं किया।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उसकी सज़ा जो है आज हम, आज के मुसलमान भी भुगत रहे हैं, और ये सज़ा बहुत छोटी है। अगर मुग़ल मनुस्मृति ख़त्म कर जाते तो किसी की मजाल नहीं थी दोबारा मनुस्मृति का नाम ले लेता। तो ये ये उनकी जो गलती थी, और वो भी उनको मनुस्मृति वालों ने और जितने भी ब्राह्मण और अपर कास्ट के लोग थे उन्होंने उनको बेवकूफ़ बना लिया, और वो बेवकूफ़ बन के उनके हाथ में चले और उन्होंने मनुस्मृति की का जो जो प्रोसीजर था उसको ख़त्म नहीं किया। उसी का नतीजा उनके जो वंशज हैं आज भुगत रहे हैं देश में, और मैं ये मानता हूँ ये कम सज़ा है, मैं बिल्कुल साफ तौर पे ये बोल रहा हूँ। लेकिन मुग़ल जो है वो देश से लेके यहाँ से कभी भी कुछ बाहर नहीं गए। ताजमहल बनाया तो ताजमहल देश के अंदर ही है। उनसे पहले जो राजा थे उन्होंने कुतुब मीनार बनाया तो देश ही में ही है कुतुब मीनार, अंग्रेज़ों की तरह नहीं कि यहाँ का पैसा लेके बाहर भाग जाते हो। वो तो खुद ही रहने वाले ही अखंड भारत के थे ना, तो कहाँ जाएंगे वो। तो जिस प्रकार से साउथ इंडिया के लोग, साउथ इंडिया के राजा कभी-कभी नॉर्थ इंडिया में तक राज करते थे, नॉर्थ इंडिया के राजा कभी-कभी साउथ इंडिया तक राज करते थे, उसी प्रकार के से काबुल के राजा कभी-कभी दिल्ली पे भी राज किया, और इसका उल्टा भी हुआ है।
हम्म। हम्म।
महाराजा रंजीत सिंह ने एक बार काबुल भी कब्जा किया था। तो देश तो हमारा एक ही है ना, अंदर के राजाओं के बीच में लड़ाई होती थी, कभी कोई जीतता था कभी कोई जीतता था, मगर देश से बाहर नहीं ले गया।
हम्म।
लेकिन ये मनुवादी आज भी क्या कर रहे हैं, आज भी जो जायोमी का जो अध्यक्ष है उसका नाम मैं भूल जाता हूँ, मनु, मनु अग्रवाल या मनु, मनु करके है कुछ वो, तो या मनु जैन है सॉरी, तो वो जो है साढ़े पाँच हज़ार करोड़ जो नज़र आ रहे हैं वो चुरा के दुबई भाग गया है। उसी प्रकार से जितने भी मनुवादी मानसिकता के modi और जितने नीरव modi और ये सब लोग हैं, पैसा देश का चुरा के बाहर भाग रहे हैं।
तो मुगल ऐसे लोग नहीं थे जो उनके वंशज आज भी हैं, देश में कलकत्ता में रिक्शा चला रहे हो, बाहर नहीं भाग गए वो।
हम्म।
तो ये फर्क है, मनुवादी पैसा चुरा के बाहर भागे हमेशा, आज भी भाग रहे हैं। ये फर्क है दोनों में। मनुवादी आज भी चाइना का साथ दे रहे हैं, कोई भी मुगल चाइना का साथ नहीं देगा कभी, कोई भी मुगल पाकिस्तान का साथ नहीं देगा आज भी। हाँ, मनुवादी जरूर देंगे। ये ये फर्क है, हमारे देश की जनता को इसको समझना।
अच्छा सर, जिस तरह से हंगर इंडेक्स में जो इंडिया का स्थान है वो नीचे खिसक के आ गया, यानी कि जब आ, बोलते हैं इंडिया के नेपाल इन सबसे कंपेयर करते रहते हैं पाकिस्तान से, अब तो पाकिस्तान से भी नीचे चला गया, नेपाल से नीचे, बांग्लादेश से नीचे चला गया हंगर इंडेक्स में। लेकिन सरकार बोलती है कि हमने तो लाखों नौकरियां निकाल दी, नौकरियों की तो कमी ही नहीं है, बल्कि अगर नौकरी भी नहीं है तो आत्मनिर्भर बन जाओ या पकौड़ा बेच लो।
नहीं तो यही तो मनुवादियों का आइडिया क्या है, पाकिस्तान से देश को कमज़ोर करना, पाकिस्तान से भी ज़्यादा गरीब देश को बनाना, यही तो मनुवादियों का आइडिया है।
हम्म।
वही तो वो कर रहे हैं और वही उसको सफल भी हो रहे हैं, क्योंकि देशवासी जो हमारे S C, S T, O B C और माइनॉरिटीज़ और जो महिलाओं के जो साढ़े बानवे परसेंट लोग हैं, वो इन लोगों को आइडेंटिफाई करके इनके मुंह काले नहीं कर रहे हैं, इनको आइडेंटिफाई करके इनको पकड़ के जेलों में नहीं भिजवा रहे हैं। तो इसी वजह से ये तो चाहते ही हैं ना पाकिस्तान से भी कमज़ोर हमारा देश बन जाए। बांग्लादेश तो आज बहुत आगे निकल चुका है, बांग्लादेश की बात तो मैं अब नहीं करना चाहूँगा, लेकिन पाकिस्तान तो एक फेल्ड कंट्री है। वो फेल्ड कंट्री से भी ज़्यादा फेल करने की जुस्तजू में लगी हुई है ये मनुवादी सरकार। यही तो इनका टारगेट है और वो उसको अचीव कर ही पा रहे हैं। तो अब आप ये देख लीजिए कि एक भी हंगर इंडेक्स तो एक बात है, किस इंडाइस पे ह्यूमन जो किस ह्यूमन इंडाइस पे भारत जो है 150 से नीचे है, ये बता दीजिए 200 देशों में किसी पे नहीं है। चाहे महिलाओं के अधिकार हो, बच्चों की हेल्थ हो, चाइल्ड मोर्टेलिटी रेट हो, कोई भी unemplyoment हो, किसी भी ह्यूमन इंडाइस पे हम 150 से नीचे तो हैं ही नहीं। ये हमारे देश का गौरव बनाया है ये मनुवादी सरकार ने। इस चीज़ में नंबर वन है, कोरोना की डेथ्स में नंबर वन, सब चीज़ों में नंबर वन है हम। जो भी बुरे बुरे कार्य हैं उसमें नंबर वन है। और 90 परसेंट जो हमारे देश में कब्जे पे करे बैठे हैं सारे जो इम्पोर्टेंट पोस्ट हैं, कौन है? मनुवादी तो है ना। ये हैं एफिशिएंट लोग कि ह्यूमन इंडाइस, मैं बार बार इस बात को कहता हूँ, हर एक ह्यूमन इंडाइस पे हमारा देश जो मुगलों के टाइम पे सब पे नंबर वन में था, इनके समय में अंग्रेज़ों के समय से नीचे गिरते गिरते आज जो मनुवादियों की सरकार है, जिसमें मनुवादी हर एक जगह पे, हर एक सरकारी नौकरी पे, हर एक बिजनेस में, हर एक जगह पर नब्बे परसेंट से ज़्यादा है ना।
तो कितने एफिशिएंट हैं ये इस बात से नज़र आता है कि ह्यूमन इंडाइस पे हम हर एक जगह कैपेसिटी देश की ज़्यादा होने के बावजूद भी 150 के ऊपर हैं। तो ये लोग भ्रष्ट होते हैं, मनुवादी मानसिकता का जो भी व्यक्ति होगा वो भ्रष्ट होगा, बेईमान होगा, इनएफिशिएंट होगा, वो एफिशिएंट भी नहीं होते हैं। सिर्फ ड्रामा करके एक माहौल बना सकते हैं कि हम बड़ी मेहनत कर रहे हैं। मेहनत कर रहे हैं तो देश इतने पीछे क्यों है?
अच्छा, सरकार तो ये आरोप लगाए, जैसे आपने डब्ल्यू एच ओ की बात की कि जिस तरह से डब्ल्यू एच ओ ने बोला कि सैंतालीस लाख के करीब यहाँ पर मौतें हुई हैं, सरकार ने पाँच लाख के करीब आंकड़ा निकाला, तो सरकार डब्ल्यू एच ओ पे आरोप लगा रही है कि उसको झुकाव तो चाइना की तरफ है, इसी वजह से वो भारत पर आरोप लगा रहा है।
मैं मैं यही बात तो कह रहा हूँ। तो चाइना के साथ तो हमारे देश की पॉलिसी को कमज़ोर करने के लिए और चाइना के पक्ष में करने के लिए मनुवादी मानसिकता के जो गुजराती बिजनेसमैन हैं, पहले ये सरकार को मैं ओपन चैलेंज करता हूँ कि कौन-कौन गुजराती मनुवादी मानसिकता का बिजनेसमैन है, वो चाइनीज़ कंपनीज जो कि खास तौर पे सीपीसी यानी कि कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना और पीपल्स लिबरेशन आर्मी जो वहाँ की है, उनकी जो कंपनीज है ना, डिक्लेयर्ड कंपनीज, उसमें कितने डायरेक्टर्स हमारे यहाँ के मनुवादी मानसिकता के गुजराती लोग हैं बिजनेसमैन। यही एक लिस्ट बता दें तो देश के सामने पूरी कलई खुल जाएगी कि डब्ल्यू एच ओ चाइना का, चाइना का स्टूज है या हमारे देश के मनुवादी बिजनेसमैन जो हैं वो चाइना के एजेंट हैं। ट्रेड डेफिसिट किसने कराया है? जो ये लूटमार करके जो हमारी कस्टम पॉलिसीज हैं किसने इन्फ्लुएंस कराया है? इन्हीं गुजराती बिजनेसमैन ने ना जो मनुवादी मानसिकता के हैं। तो ये है बुनियादी बात, लेकिन उस पर पर्दा डालना है। चाइना को, जो चाइना हमारी ज़मीन हड़प रहा है और हमारे देश की सेना जो है वो किसी भी दुश्मन का मुंह तोड़ने के लिए बहुत केपेबल है। कौन रोक रहा है हमारे देश को, देश की सेना को चाइना से अपनी ज़मीन वापस लेने के लिए? हमारे देश की पॉलिसीज़ ना, जो ये मनुवादी मानसिकता के लोग बना रहे हैं, गुजराती जो बिजनेसमैन है वो हमारे देश की पॉलिसीज़ को, डिफेंस पॉलिसीज़ को, स्ट्रेटेजिक पॉलिसीज़ को इन्फ्लुएंस करके कमज़ोर कौन बना रहा है? यही गुजराती मनुवादी मानसिकता के बिजनेसमैन। इस पे तो रिसर्च होनी चाहिए ना पहले। बाहर की दुश्मन से तो हम बाद में निपटेंगे, पहले अंदर के दुश्मनों से तो निपट लें। तो बात यह है कि ये हमारे खुद के जो देश के अंदर जो निष्पक्ष पत्रकार हैं उन्होंने भी तो यही सर्वे करके बताया है कि देश में इतनी ज़्यादा मौतें हुई हैं।
हम्म।
अभी गुजरात का ही एक ऑफिशियल डेटा ही आया है सामने, जिसमें ये कहा गया है कि गुजरात में ही एक लाख से ज़्यादा मौतें हुई हैं।
हम्म।
तो ये तो डेटा अपने देश के हैं ना। तो इन लोगों को सिर्फ झूठ बोलना है, झूठ बोल के अपने जो गंदे कारनामे हैं उसको छुपाना है। किसी भी हालत में किसी भी मनुवादी मानसिकता के व्यक्ति की बात पे भरोसा नहीं करना चाहिए, अगर करोगे तो धोखा खाओगे। तो चाइना दुश्मन नहीं है, ये तो प्रधानमंत्री जी खुद अपनी पीठ थपथपाते हैं कि 80 करोड़ लोगों को 5 किलो महीने पे चावल और दाल दी है इन्होंने।
हम्म।
ये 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 क्या प्रधानमंत्री को इस बात को कहते हुए शोभा शोभा दे, देती है इसको इस बात को कि देश की 80 करोड़ जनता को इन्होंने भिखारी बना दिया? ये तो वो खुद अपने आंकड़े बता रहे हैं। तो ये है जो हम दुनिया का गौरव बनना चाहते हैं। खुद बाहर जाते हैं तो उस पर करोड़ों करोड़ों रुपए खर्च करके लोगों को बुलाया जाता है उनके लिए तालियां बजवाने के लिए। इतना ही पैसा अगर देश के बेरोजगारों के लिए नौकरियां क्रिएट करने के लिए खर्च करते हैं, जितना वो अपने पर्सनल गौरव जो महिमा मंडल है उस पर उस पर करने के लिए खर्च कर रहे हैं, तो देश में बेरोजगारी खत्म हो जाए। अगर जितना पैसा इनके सिर्फ मित्र, क्लोज मित्र चुरा के भाग गए देश से, वही पैसा अगर देश में वापस मंगा लिया जाए जिसका इन्होंने वादा भी किया था, तो पंद्रह लाख से बहुत ज़्यादा रकम एक एक अकाउंट में चली जाएगी एक एक बंदे के। पंद्रह लाख कोई जुमला नहीं था, पंद्रह लाख ठीक बात थी। आज भी अगर ब्लैक मनी वापस आएगी जो modi जी खुद उसमें बढ़ोतरी कर रहे हैं, तो पंद्रह नहीं पचास पचास लाख हर एक भारतीय के पास आ जाएगा। ये है हमारे देश की ताकत, जिसको प्रधानमंत्री जी अपने कार्यों से, ये मनुवादी मानसिकता की सरकार अपने बुरे कार्यों से डिस्ट्रॉय कर रहे हैं भारत देश की इकोनॉमी।
सर, जिस तरह से आ, सरकार बोली, अमित शाह बोल रहे हैं कि 2024 के बाद सी एन आर सी दोबारा लागू किया जाएगा, लेकिन फ़िलहाल अभी एक रिपोर्ट आई है कि 800 जो परिवार हैं वो हिंदू परिवार हैं जो पाकिस्तान वापस जाने के लिए मजबूर हो रहे हैं। तो किस तरह से कि सरकार जो एक पॉलिटिकल स्टंट खेल रही है कि बाहर से लोगों को लेकर आएंगे, बल्कि जबकि जो हिंदू लोग हैं जो आए थे पाकिस्तान से अपने दुख दर्द लेकर, सरकार उनको भी कुछ नहीं दे पाई।
देखिए, ये सी ए एन आर सी भी मैंने आपको आज से नहीं, आप पुराने मेरे इंटरव्यू देख लीजिए, खुद National Dastak पे भी आपको मिल जाएंगे। मैंने ये तब भी कहा था कि ये सी ए एन आर सी का जो कार्यक्रम शुरू हुआ है, ये schedule caste, schedule tribe, OBC और माइनॉरिटीज़ के खिलाफ है, और सबसे पहले शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब के खिलाफ है, ओबीसी के खिलाफ है, मुसलमानों के खिलाफ उसके बाद आता है। क्योंकि मुसलमानों के पास तो कुछ ना कुछ कागजात मिल जाएंगे प्रॉपर्टी के या घर के, शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब के पास तो कोई कागज़ नहीं मिलेंगे, और सबसे बड़ा नुकसान schedule caste schedule tribe community का होने वाला। और जो पाकिस्तान से भी प्रताड़ित लोग होके आए हैं उसमें से एक को भी कोई बेनिफिट नहीं देंगे, सिर्फ अपने जो कुछ मनुवादी मानसिकता के लोग वहाँ से आएंगे उन्हीं को बेनिफिट मिलेगा। और प्रधानमंत्री जी ने खुद रामलीला मैदान से कहा था ना कि जो सी एन आर सी वो ला रहे हैं, हालांकि वो झूठ ही बोल रहे थे कि हम तो जो शेड्यूल कास्ट भाई बहन है हमारे वहाँ उनकी मदद के लिए ला रहे हैं। तो ये जो जितने लोग पाकिस्तान की सरकार ने, पाकिस्तान की आर्मी ने पाकिस्तान देश को जो बहुत ही ज़्यादा उपजाऊ धरती है उसको नर्क बना दिया। पाकिस्तान की जो अगर रिसोर्सेज देखी जाए ना, क्योंकि वो भी तो भारत का अंग ही है एक तरह से, हमेशा से है और आगे भी रहेगा, ये तो कुछ दिनों की बात है जो हम अलग-अलग हैं। बाद में तो वहाँ की धरती भी बहुत उपजाऊ है, वहाँ भी बहुत सारे ह्यूमन रिसोर्सेज और खनिज पदार्थ वगैरह हैं, लेकिन वहाँ की सरकार ने, वहाँ की आर्मी ने की मानसिकता भी मनुवादी है। मुसलमान होने जैसे कोई मनुवादी मानसिकता खत्म नहीं हो जाती। मनुवादी मानसिकता इंसान को इंसान से कम और बड़ा समझने की होती है। तो वहाँ ज़मींदारी सिस्टम आज भी बहुत मजबूत है और मनुवाद वहाँ बहुत ज़्यादा मजबूती के साथ अपनी जड़ें जमाए हुए हैं। तो वहाँ की सरकारों ने भी पाकिस्तान की उपजाऊ भूमि को नर्क बना रखा है। अब आप देख लीजिए कि जो लोग वहाँ उस नर्क को छोड़ के हमारे देश में आए थे, तो वो उस नर्क में जाने के लिए तैयार हो रहे हैं कि हम उस नर्क में तो चले जाएंगे, यहाँ नहीं रहेंगे, तो कितनी बड़ी मजबूरी होगी। ये है चाल, चरित्र और चेहरा इस मनुवादी सरकार का। ये हर एक S C, S T, O B C और माइनॉरिटी के व्यक्ति को सोच लेना चाहिए। किसी भी व्यक्ति को जो पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश में प्रताड़ित है, उसको एक को भी फायदा नहीं मिलेगा। मैंने ये तब भी कहा था, और ये 2014 के बाद तो ये लागू ही नहीं होता। 2014 से पहले जिसके साथ जुल्म हो रहा था वहाँ पे, उसी को परमिटेड है ये, बाद के वालों के लिए तो है भी नहीं। तो लेकिन जो 14 के पहले भी बेचारे आ गए यहाँ पे नर्क छोड़ के, उनको भी उन्होंने आज पसंद क्या किया, उसी नर्क में वापस जाना, भारत में नहीं रहना। तो इससे ही आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि क्या इनकी मंशा है। एनआरसी की मंशा इनकी ये है कि वहाँ जो लोग प्रताड़ित हो रहे हैं उनको मदद करना या मनुस्मृति लागू करना। यही मैं आपके दर्शकों को ख़ास तौर पे शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब, ओबीसी और एस जो हमारे मुस्लिम, सिख, क्रिश्चियन, बौद्ध लोग हैं और महिलाएं हैं, उनको समझाना चाहता हूँ।
बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। ये थे हमारे साथ MEHMOOD PRACHA साहब। जिस तरह से देश में buldojer के नाम पर जो असल मुद्दे हैं, महंगाई बढ़ती जा रही है, चाइना देश की सरहदों में घुसता जा रहा है और हिंदू जो हैं, जो खुद एनआर पाकिस्तान से यहाँ पर आए थे अपने एक अच्छे भविष्य के लिए, उन्हें नौकरियाँ नहीं दी जा रही, वो मजबूर हो रहे हैं वापस जाने के लिए। ये सब जो घटनाएं हैं, जो पीछे की चीज़ें हैं, जिन्हें ना तो कोई टीवी अखबार दिखाने के लिए तैयार है और ना ही जो बाकी बड़े मेन स्ट्रीम चैनल हैं वो दिखाने के लिए तैयार है। तो आपको ये चीज़ समझनी चाहिए कि buldojer के नाम पे जो हमारी सरकार है वो पीछे कितना बड़ा काम कर रही है। मैं FARHEEN SAIFI, कैमरामैन ASHISH के साथ National Dastak के लिए।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।